हेलो एवरीवन, मैं Pravesh mann आपके अपने यूट्यूब चैनल OU Class पर आप सबका स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम IGNOU admission के प्रोसेस को जानेंगे। IGNOU admission में आपकी दो प्रकार के साइकिल होते हैं या सेशन होते हैं, हम कुछ भी साइकिल या सेशन क्या बोल सकते हैं, एक July session, एक जनवरी सेशन। ठीक है, July session के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, जिसने नहीं देखी है वो देख सकता है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है, आज के इस वीडियो में हम Jan session के बारे में पढ़ेंगे। Jan session के बारे में पूरा आपको मैं कंप्लीट गाइडेंस दूंगा कि आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक क्या करना है, कैसे आपके assignment, exam form, result कैसे अपडेट होता है, सारी चीज़ें आपको आज की इस वीडियो में मैं बता दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, July session की वीडियो तो मैं पहले बना चुका हूं, अब मैं आपको Jan session के बारे में बता रहा हूं। पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बता दूंगा कि आपका Jan session में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक क्या प्रोसेस है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, क्या प्रोसेस है समझ ले, अच्छे से समझ लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ admission कब लेते हैं हम Jan session में। ठीक है, Jan session में admission के लिए हमें जो विंडो ओपन होती है वो अक्टूबर टू दिसंबर होती है। ठीक है, जनरली जो आपका फॉर्मेट है ये फॉर्मेट रहेगा। ठीक है, लेकिन अभी कोविड की वजह से ये मंथ वेरी कर रहे हैं। ठीक है, तो उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। ठीक है, आपको अगर कोई admission लेना है, कोई कुछ भी कोई डेट्स अवेलेबल पूछनी है या कुछ करना है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट कर सकते हैं, या फिर हमने अपना इंस्टाग्राम या फेसबुक, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाया हुआ है, पेज बनाया हुआ है। ठीक है, आप वहाँ पे भी हम पे जुड़ सकते हैं। OU Class के नाम से हमारा फेसबुक, इंस्टाग्राम, ठीक है, है। तो मैं आपसे आपको क्या बता रहा हूँ कि जो अक्टूबर और दिसंबर में आपका एडमिशन फॉर्म जनवरी के लिए निकलते हैं, जो आपको जनवरी के लिए अक्टूबर दिसंबर में admission लेना पड़ता है। उसके बाद आपको जो admission लोगे आप कैसे लोगे, ऑनलाइन फॉर्म भर के, ऑनलाइन फॉर्म फिल करके admission लोगे। ठीक है, admission जो लिंक होता है वो मैं आपको बता दूंगा कि जो IGNOU की Official Website है, ठीक है, IGNOU की जो Official Website है उस पर आपका admission link दिया होता है। जिन बच्चों को कोई प्रॉब्लम है तो admission link भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाकर वहां पर देख सकते हो। ठीक है, अभी जो admission चल रहे हैं करंटली वो July session के चल रहे हैं। ठीक है, जिसकी last date नवंबर है। ठीक है, तो जिसको admission लेना है वो अभी admission ले सकता है July session के लिए। ये मैं बात कर रहा हूँ कि इसकी Jan session की, July session की वीडियो बना चुका हूँ। ठीक है, उसका लिंक ऊपर आ गया होगा, जिसने नहीं देखी वो July session की भी देख सकता है। तो हम Jan session की अभी समझ लेते हैं। तो Jan session के लिए फिर आपको admission हो गया। Admission के बाद क्या होगा, आपको कंफर्मेशन मेल आएगा IGNOU की तरफ से। ठीक है, जैसे ही आपको कंफर्मेशन मेल आया आपको पता लग गया कि हाँ हमारा admission IGNOU में हो गया है। ठीक है, admission होने के बाद आप अपना आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। क्या कर सकते हो, आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, जिसमें आपका एनरोलमेंट नंबर लिखा होता है। ठीक है, आपको आपका एनरोल नंबर पता होना चाहिए। ठीक है, आपके पास आपका IGNOU का आईडी कार्ड होना चाहिए। ठीक है, आपको एक बात और मैं बताता हूँ, जब आप एडमिशन फॉर्म फिल करते हो, ठीक है, तो आपको दो बातों का ध्यान रखना है। बच्चे काफ़ी इसमें नहीं ध्यान करते हैं और इसमें गलती करते ही करते हैं, ठीक है। गलती क्या करते हैं, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, कैफ़े में जाके अपना फॉर्म फिल कराते हैं, ठीक है, किसी दूसरे बंदे से फॉर्म फिल कराते हैं। वो क्या करता है, अपनी ईमेल आईडी अपना फ़ोन नंबर डाल देता है, ठीक है। ऐसा नहीं कराना, आप बाहर भी अगर फिल करा रहे हो तो अपनी ईमेल आईडी डालना है, ठीक है। पासवर्ड जो होगा, पासवर्ड वो क्रिएट करेगा, वो आप बाद में चेंज कर सकते हो, ठीक है। पासवर्ड भी आपको अपना पता होना चाहिए, ठीक है, आप उसे बाद में चेंज कर सकते हो, बाद में चेंज कर लेना, ठीक है। दूसरा आपका फ़ोन नंबर जो वहाँ पर आप डालोगे, अपना फ़ोन नंबर ही डालोगे, क्योंकि IGNOU के पास आपके दो कम्युनिकेशन के ही वे हैं, एक आपकी ईमेल आईडी, दूसरा आपका फ़ोन नंबर। ये भी अगर किसी और का होगा तो आप कैसे IGNOU से, IGNOU आपको कैसे कॉन्टैक्ट करेगा, नहीं कर पाएगा, आपको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ये था आपका एडमिशन का प्रोसेस। उसके बाद एडमिशन के बाद आपको क्या करना है, अपना स्टेटस चेक करना है। स्टेटस क्यों चेक करना है, आपको अपना सेशन पता होना चाहिए, ठीक है। काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम रहती है सेशन पता होने में, ठीक है। अभी ज़्यादा हो रही है क्योंकि कोविड की वजह से वो मंथ वेरी कर रहे हैं, ठीक है। तो सेशन पता नहीं चलते। सेशन पता करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। वहाँ पर आप एडमिशन स्टेटस पे उस पर क्लिक करोगे तो आपकी ये विंडो सामने ओपन हो जाएगी, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। इस विंडो में आपको आपका एनरोलमेंट नंबर पता होना चाहिए, जो आपने आईडी कार्ड डाउनलोड कराया, आईडी कार्ड पर लिखा रहता है, ठीक है। प्रोग्राम कोड, प्रोग्राम कोड जिसमें आपने एडमिशन लिया है, बीए, बीकॉम, बीएससी, जो भी आपका प्रोग्राम है, बीटीएस, ठीक है, एमए या एमकॉम, जो भी आपका प्रोग्राम है वो प्रोग्राम कोड डालोगे। उसके बाद एक वहाँ पर आपका कोड दिया हुआ है फोर डिजिट का, ठीक है, वो कोड आप डालोगे, वो कोड हमेशा चेंज होता रहता है वो, ठीक है, वो कोड आप डालोगे। उसके बाद आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी, इसमें आपका पूरा स्टेटस दिखा देगा, पूरा एडमिशन का स्टेटस दिखा देगा, कब आपने एडमिशन लिया, आपका address, phone number, email ID कौन सी डालोगे, सब दिखा देगा, ठीक है। तो इसमें आपको आपके सब्जेक्ट कोड भी दिखा दिए, ठीक है। सब्जेक्ट कोड के जस्ट सामने क्या लिखा हुआ है, आपका सेशन लिखा हुआ है, ठीक है। जुलाई लिखा हुआ है, जुलाई जून लिखा हुआ है, उसके सामने ईयर लिखा हुआ है, ठीक है। तो वो आपका एडमिशन सेशन है, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे आपका एडमिशन सेशन, आपकी एडमिशन साइकिल क्या है, तो आपकी जो यहाँ पे लिखी होगी <clears throat> वही आपकी एडमिशन सेशन है, ठीक है। उसके बाद आपका जो स्टडी मटेरियल है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। स्टडी मटेरियल के लिए आपके पास दो ऑप्शन होंगे, एक ऑफलाइन एक ऑनलाइन। ऑफलाइन मतलब कि आपके पास IGNOU बुक्स आपके घर पे भेजेगा बाय स्पीड पोस्ट, ठीक है, वाया स्पीड पोस्ट, ठीक है। तो स्पीड पोस्ट से आपके पास बुक आ जाएगी। ऑनलाइन में क्या होगा, ऑनलाइन में आपको बुक नहीं मिलेगी, आपको सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड करनी पड़ेगी, IGNOU की वेबसाइट पर अवेलेबल है सबकी, ठीक है। तो इसमें बस फ़र्क क्या है, इसमें आपको IGNOU एक्स्ट्रा फीस चार्ज करता है, इसमें वो जो एक्स्ट्रा फीस बुक की चार्ज की है वो चार्ज नहीं करेगा। जैसे कि मान लो आपकी यहाँ पे सिक्स थाउजेंड फीस है, ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ फोर थाउजेंड आपको पे करनी है, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल लिया मैंने, ठीक है। जो भी आपकी फीस बुक की होगी वो उसमें से लेस हो जाएगी, ठीक है। तो यही फ़र्क है बस। यहाँ पे आपको ऑनलाइन डाउनलोड करना पड़ेगा। कैसे ऑनलाइन डाउनलोड करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप अपना स्टडी मटेरियल डाउनलोड कर सकते हो। यानी कि ई ज्ञान कोर्स वेबसाइट है, ठीक है। जिसको नहीं पता लगे कैसे डाउनलोड करना है कमेंट कर देना, मैं उनको बता दूंगा। अपना कोर्स जरूर मुझे बता देना, ठीक है। और आपका जो स्पीड पोस्ट से आपके घर पर आ रही है, काफ़ी बच्चों के डाउट रहते हैं कि सर घर पर नहीं आई या पता नहीं क्या हुआ, ठीक है। तो कुछ टाइम बाद दो तीन थ्री मंथ्स या फोर मंथ्स तक अगर आपके नहीं आए तो आप स्टेटस चेक कर सकते हो। स्टेटस कैसे चेक करना, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो स्टेटस चेक करना, स्टेटस में आपको पता लग जाएगा कि वो बुक आपके पास आई है या नहीं आई है, वापस चली गई, ठीक है। वापस चली गई है तो आपको IGNOU के मेन सेंटर पर जाकर वो बुक बाय हैंड लेके आ सकते हो, ठीक है। तो ये था आपका स्टडी मटेरियल से रिलेटेड। उसके बाद हम बात करते हैं असाइनमेंट की। असाइनमेंट की मैं पूरी फुल फ्लेज एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैंने आपको बताया कि आप अच्छे से स्कोर कैसे कर सकते हो, ठीक है। हंड्रेड में से नाइन्टी प्लस मार्क्स आप आसानी से स्कोर कर सकते हो। कैसे स्कोर कर सकते हो, वीडियो का लिंक आ गया होगा ऊपर भी, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, वहां पर जाकर आप देख सकते हो, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे और भी देता हूँ फटाफट। असाइनमेंट आपको IGNOU की वेबसाइट से डाउनलोड करने हैं, कैसे डाउनलोड होंगे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। वहाँ से आप असाइनमेंट अपने डाउनलोड कर सकते हो। आपको पता होना चाहिए कि आपको कौन से असाइनमेंट डाउनलोड करने हैं, ठीक है। बच्चों को पता नहीं होता है कैसे पता करना है, ठीक है। वहां पर सेशन लिखे होंगे बहुत सारे, ठीक है। अभी जैसे मान लो अभी 2021-22 चल रहा है, ठीक है, तो आपको अगर अभी एडमिशन ले रहे हो, करंट एडमिशन किसका चल रहा है, July session का, ठीक है। और आगे जो अब July session के बाद किसका एडमिशन होगा, जैन सेशन का, Jan 2022 सेशन का, यानी कि दोनों सेशन चल रहे हैं, ठीक है। तो दोनों सेशन में आपको जब असाइनमेंट आप डाउनलोड करोगे, इस 2021 और 2022 के पे क्लिक करोगे तो आप वहां पर अपने सब्जेक्ट कोड, प्रोग्राम कोड देखोगे, प्रोग्राम कोड में अपने सब्जेक्ट कोड देखोगे। सब्जेक्ट कोड डाउनलोड करने के बाद आप जब क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करोगे तो क्वेश्चन पेपर पर आप ये चीज़ लिखी देखोगे कि this assignment is for July 2021 and Jan 2022, यानी कि July 2022 वाले बच्चे और Jan 2022 वाले बच्चे, July 2021 वाले बच्चे और Jan 2022 वाले बच्चे, उनको असाइनमेंट सेम असाइनमेंट बनाना, उनको उनका एक ही असाइनमेंट है, वही असाइनमेंट उनका जमा होगा। तो जैन सेशन के जो बच्चे होंगे असाइनमेंट, उनका असाइनमेंट कब जमा होगा, उनका असाइनमेंट जमा होगा सितंबर टू अक्टूबर, ठीक है। जनरली यही डेट होती है सितंबर टू अक्टूबर, ठीक है। कोविड की वजह से लेट होता है, जैसे कि अभी July session वालों का क्लोज हो चुका है, किसका है अब, जैन सेशन वालों का। हम किसकी बात कर रहे हैं, जैन सेशन। तो जनवरी सेशन वालों के बच्चों की अभी विंडो ओपन है, वो अपने असाइनमेंट जमा कर सकते हैं। असाइनमेंट कहाँ जमा करने हैं, आपको अपने स्टडी सेंटर पे जमा करने हैं, ऑफलाइन या ऑनलाइन मोड, वो आप अपने स्टडी सेंटर पे जाकर पूछ सकते हो, वहाँ पर कांटेक्ट करो कि ऑफलाइन ले रहे हैं ऑनलाइन ले रहे हैं, ठीक है। जमा होने के बाद बच्चों की क्वेरी आती है कि मार्क्स कैसे होते हैं, कैसे अपडेट होते हैं। तो मार्क्स के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि जब आपका प्रोसेस खत्म हो जाता है सबमिशन का, ठीक है, यानी कि मान लो जनरली अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर है, अक्टूबर लास्ट डेट थी, अक्टूबर को खत्म हो गए, ठीक है, तो अक्टूबर के जस्ट फोर टू सिक्स मंथ आपके मार्क्स अपडेट हो जाएंगे। जैसे अगर अब की बात करें करंट सेशन में हम जनवरी की, तो उनके थर्टी नवंबर लास्ट डेट है। क्या डेट है लास्ट डेट, थर्टी नवंबर, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो थर्टी नवंबर अगर लास्ट डेट रही, अगर इसके बाद भी एक्सटेंड होती है तो वो बात की बात है, लेकिन अभी हम बात, बात कर रहे हैं कि थर्टी नवंबर ही लास्ट डेट है, तो इसका मतलब आप थर्टी नवंबर के बाद दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ठीक है। तो मार्च के बाद आपके स्टेटस शो हो जाना चाहिए। स्टेटस कैसे देखते हैं वो उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर चेक कर सकते हो, ठीक है। तो फोर टू सिक्स मंथ्स में आपका वो अपडेट हो जाएंगे। उसके बाद बात करते हैं हम एग्जाम एंड री रजिस्ट्रेशन फॉर्म की, ठीक है। सबसे पहले हम एग्जाम फॉर्म की बात करते हैं। जो आपका जैन सेशन होता है उनके एग्जाम फॉर्म कब निकलते हैं? सितंबर टू अक्टूबर निकलते हैं, ठीक है। जैसे कि अभी करंट जैन सेशन के ही एग्जाम है, ठीक है। तो जैन सेशन के एग्जाम के अभी कोविड की वजह से ही आपका डेट्स लेट चल रही है, ठीक है। तो अभी एग्जाम फॉर्म निकले नहीं है, निकलने वाले हैं, कभी भी निकल जाएंगे, ठीक है। जो जनरली आपका जो एग्जाम होता है कब होता है? दिसंबर में होता है। कब होता है? दिसंबर में एग्जाम होता है। लेकिन अभी जो करंट सेशन है जैन सेशन के, उनके एग्जाम अभी भी नहीं, दिसंबर में नहीं हो रहे। उनके एग्जाम कब हो रहे हैं? जैन में हो रहे हैं। उनकी डेट शीट आ चुकी है, वीडियो बना चुका हूं, आप देख लेना, ठीक है। वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा। तो दिसंबर में एग्जाम होने थे, तो जो अभी करंट सेशन है वो क्या है, दिसंबर 2021 में जो एग्जाम होने हैं, ठीक है, वो एग्जाम कब हो रहे हैं? जैन 2022 में, ठीक है। तो कोई डाउट नहीं है, डेट शीट आ चुकी है, वीडियो देख लेना, बना रखी है, ठीक है। तो एग्जाम फॉर्म मैंने आपको बता दिया। अब जनरली सितंबर अक्टूबर निकलते हैं, लेकिन अभी नहीं निकले हैं, अभी निकलने वाले हैं। जैसे ही निकलेंगे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप अपना एग्जाम फॉर्म फिल कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद re registration form, re registration form generally आपका सितंबर टू नवंबर तक विंडो ओपन होती है, ठीक है। री रजिस्ट्रेशन की विंडो ओपन हो चुकी है जैन सेशन वालों की। लास्ट डेट कब है? थर्टी नवंबर, ठीक है। थर्टी नवंबर लास्ट डेट है ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। थर्टी नवंबर लास्ट डेट है किसकी? री रजिस्ट्रेशन की। मतलब आपने अगर फर्स्ट ईयर था तो आपको सेकंड ईयर में एडमिशन लेना है, अगर आपका सेकंड ईयर था तो आपको थर्ड ईयर में एडमिशन लेना है, ठीक है। क्लियर है? तो examination form, re registration and assignment same आपको सितंबर टू नवंबर तक आपका प्रोसेस कंप्लीट करना आपके एग्जाम से पहले, ठीक है। उसके बाद एग्जाम दोगे, एग्जाम के बाद आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट कब आएगा? फरवरी to April, two to three months में अप्रोक्स आ जाता है, ठीक है। तो फरवरी टू अप्रैल में आपका रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट आने के बाद आपको चेक करना है वेबसाइट, IGNOU की Official Website पर रिजल्ट आप चेक कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पर आप रिजल्ट चेक करोगे, आप उनका वहाँ पर पता लग जाएगा कि आप फेल हो या पास हो, ठीक है। तो उसके बाद आप अपना ग्रेड कार्ड चेक कीजिए। ग्रेड कार्ड क्यों चेक करना है? क्योंकि आपको क्लियर पता लग जाएगा कि आपके असाइनमेंट और एग्जामिनेशन के मार्क्स लगे हैं या नहीं लगे हैं। तो असाइनमेंट और एग्जामिनेशन मार्क्स देखने के लिए आपको ग्रेड कार्ड डाउनलोड करना है। वहां पर आपका लिखा होगा कि आपका कंप्लीट है या इनकम्प्लीट है, ठीक है। इनकम्प्लीट है या तो आप थ्योरी में फेल हुए हैं या असाइनमेंट में फेल हुए हैं या असाइनमेंट के मार्क्स नहीं लगे हैं या रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। कुछ बच्चों का रिजल्ट डिपेंड करता है, कुछ सब्जेक्ट का जल्दी आता है, कुछ सब्जेक्ट का बाद में आता है, तो आधा भी आ सकता है, पूरा भी रिजल्ट आ सकता है, उसमें आप टेंशन मत लेना। उसके बाद मार्कशीट की बात करते हैं। मार्कशीट आपकी विद इन वन मंथ पोस्ट कर देती है IGNOU आपके घर में, जब आपके पूरे कंप्लीट हो जाते हैं। अगर बैचलर डिग्री है, तीन साल कंप्लीट हो गए, तीन साल आपका एग्जाम पूरे हो गए, तो उसके थर्ड ईयर का जब आपका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आने के एक मंथ के अंदर अंदर वो मार्कशीट आपके घर आ जाएगी, ठीक है। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये आपका था पूरा जैन सेशन साइकिल, ठीक है। जैन सेशन साइकिल से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट हो तो डाउट कमेंट कर देना, मैं आपके आंसर दे दूंगा, ठीक है। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ये भी ज़रूर बताना, और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए ताकि सब लोग इस इन्फॉर्मेशन को जान सकें। And dear friends, please subscribe my YouTube channel for more informative videos and lecture series. Take care, bye bye.